तो सवय में जांच परक्षाम शुखा करते तो ये कहा जा रहा है कि जो भी कुछ कहा जा रहा है यह प्रस्ताव है इसे मानना नहीं लेकिन इसे जाचना है अपने अधिकार पर जाचना है ठीक केसी प्रस्ताव की रूप में मैं आप सभी से पूछता हूं कि हम संबंध पुर्वक जीना चाहते हैं या विरोध पुर्वक जीना चाहते हैं तो क्या अंसर आ रहा है आपका हम चाहे तो चार्ड बॉक्स मों भी अंसर कर सकते हैं अगर संबंध है तो S लिप्टी जी विरोध लग रहा है तो V लिप्टी जी बहुत शॉर्ट कर ले तो उसको तुरंथ हो जाएगा हमकुर सक्षेना जी का कहना है कि संबंध सीमा मिश्रा जी लिप्टी जी बहुत बढ़िया और विजय कुमार जी तक वो आ चुका है संजे कुमार जी ने भी अपना रिप्लाइ दिया है अंजना श्रीवास्ता जी और सभी का रिप्लाइ आ रहा है हम संबंध पुरोग जीना चाहते हैं तो जो प्रस्ताव में अपने में जांज परक करने की जो पहली स्टेप है वो क्या है कि यह हम अपने से पूछे ध्यांजने और अपने से पूझे, अपने में जान्ज करके देखे, सहज सीकूरृती हम है सहज सीकूरीति हममें बनी हुई है uta हम अपने सही करेधार पर पूझे मैं सम्वंदग बिरोन जीना चाहता हूं ये बिरोन जीना अभी इसमें हो रहा क्या है कि जैसे हम यह जांज करने लग जाए तो मैंने आपसे question पूछा तो मैंने खुद में भी एक्स्टोर किया तो मेरा answer निकल के आया संबंध पुरोर जीना फिर तुरंट मैंने देखा कि अंकुर जी, सिमा जी, डिप्ती जी यह लोग क्या कह रहे है तो मैंने अपने में निरिक्षन किया, तो पाया मैं संबंध पुरोर जीना चाहता हूँ, फिर ये तीन-चार लोगों के साथ मैं answer देखा तो एक correction हो गया, उसके बाद मैं सभी के answers देखा, तो सर्वेक्षन हुआ, इससे क्या निकल के आ रहा है कि जो मेरी सहसिकृती है, व सभी में सर्वेक्षन करके ये देख रहे हैं, तो अब ये प्रस्ता हमारे लिए सही लग रहा है, अपने सहसिकृती के आधार पर है, और उसको इतने सारे प्रामेट्र से चिक परती है, अब ये प्रस्ता हूँ, अगर सही है मेरे लिए, तो सब कुछ तो मेरे जीने के अर् जब भी सम्मन के भाव हम में होते है, तब हम सुक् enmके भाव में हुऄ तब हम सुक्षि होते है है, तो तो सुख करता हूं तो वो सुख्य होगा या दुख्य होगा? उसको हम चेक कर सकते हैं. वो उभाई सुख है ना? अपने में संबंद के भाव को सुनिशिद करते हैं, दूसरों के साथ भी संबंद पूरो जीना, अपने में भी सुख को सुनिशिद करते हैं, दूसरे के सुख में भी भागीदार हमें कर पाना यह उसी तरह से ऑने समंधंति के साथ में संwow की संवंद्र्विक जीना और शकता level ससे अंधिक da कि उतपाधन करना जो प्रकृति के संपुर०्धे में मेरी अपनी भागी दारी थो व हो Сंपुरुद्धी है अब एक important question बनता है कि हमें क्या सहस्विकृत है हम अपने अधिकारपन जाजपरक करके प्रक्रिया से हम अपनी समझ को सुनिशित करें या कोई हमें बताए क्या करना है क्या नहीं करना है और उसे बिना जाचे जो भी कहा है हम उसको मान ले इसको समझ देते कि reflections के थूर कि हमें क्या सहज स्विकार है तो कुछी प्रक्रिया आपको सहज रूप से स्विकार है इसको पूछा जा रहा है आपको दोनों में से जो भी सहज रूप से स्विकार है आप उसे क्लिक कर सकते हैं और जब चर्चा चली रही है तो आप अगर कुछ input भी शेर करना चाहते हैं या किसे related आगर आपकी कोई question भी है तो hand rest कर सकते हैं microphone को unmute करके आपकी questions को भी put up कर सकते हैं कि कौन सी प्रक्रिया मुझे सहर स्विकार सहज रूप से सिखा रहा है मैं अपने अतिकार पर चांचना सत्यापन करना कि जो स्वयम में समझ कि और अगरसर हो जादेश आज़ की बएएं कि जी आ॓ं कि जब हमें में कोई चीज शमझ आ आजाती है और हम स्वयम में मैं समझ लेते हैं और अंदर से आवाज आती है उसको करने के के लिए उसको चाहांच परक्त के लें अपन जो भी कहलें तो जब अंतहर से प्रेंड आतिक नहीं हमें करना ही है तो हमारा करने का भाव अलग होता है उसका परणाम भी अलग होता है और जब दूसरे कहते रहते हैं लेकिन हम उसको समझना नहीं चाहते उसको भी सुनते तो है और उससे भी भाव बनता तो है लेकिन जब खुद में लगने लगता है उसे खुद की ठोगर लगने के बाद मैं समझ में आता है कि दर्द क्या होता है है तो दो गसा पर तो हिसी और उसके पर मेरे वीचार और उसके अधार पर मेरा वेवार बनता है लेकिन अगर किसी ने कुछ कहा इसको अगर हमाँ अगर आप मेरा आप मानना आप की समझ के Left मानने से हमारी समझ नहीं बढ़ती है लेकिन जब आपने में जानज परक करके दिखते हैं दब हमारी समझ बढ़ती है तो हम स्वयम के अधिकार पर ये जान परक करके मैं समंद परोग जीना चाहता हूं या विरोध परोग जीना चाहता हूं इसको जब हम स्वयम के अधार पर जान परक करके देखेंगे तो मेरे लिए ना मेरे निशकर्ष निखनेंगे उसी तरह से हम सभी अपने अपने लिए इतनी शुकत को नहीं का सकते हैं बहुत ठीक और बताईए विजए कुमार जी विजए कुमार में वारे जी आपका भी हैंड रिज है हलो सर मेरी आवाज आ रही है हन जी हन जी कि इस विशे पर आधारीत मेरी एक शेरिंग है अभी रिसेंटली मैं वैसे इंदौर से हूँ कोवीड केर सेंटर में मेरी ड्यूटी लगी हुई थी एजडिय हम साब निकाला था और तीन कोवीड केर सेंटर का सुपर विजन करने का मुझे काम दिया था उन्हों ने तो मेरे मन में तो मैं जब आत्म चिंतन किया तो मुझे लगा कि मैंने मतलब खुद के स्वार्थ के लिए दूसरों को अगर मेरी जगाजी साथ जो आदमी काम करेगा उसे अगर कुछ हो जाता है या कोई अब आंचीनी घटना उसके साथ घटित हो जाती है तो मैं जीवन भर कुद को माफ नहीं कर पाऊंगा तो मैंने आगे रहे के सर को फोन लगा है मैंने सर मैं करूंगा वह ड्यूटी और पिश्वर अपना बुरा नहीं करेगा उस लक्ष को लेकर समाज सेवा का काम करें तो एक संबंदों और आत्म विश्रिलेशन को लेकर ये शेरिंग थी तो मुझे लगा कि आपके समख्ष लखना चाहिए क्योंकि उसमें ये भाव था कि मेरी वज़े से किसी का बुरा नही कि मेरी भागिदारी को अपनी भागिदारी को सुनिचित कर पाना वो समंग को भी देख पाना और वही लगबद 41 जो लोग है वो यही कह रहे है कि मैं अपने अधिकार पर जान पर करना चाहता हूं 95% का तो तो इलकुल यही कहना रहा है तो अभी विजे जी ने जो पैंड को फॉलू किजिए एडवाइजर इसको फॉलू किजिए मास लगाए दूरी बनाए अवशक्ता नो हो तो घर के बाहर न जाईए हर जगे से यह कहा जा रहा है ति लेकिन अग जब तक हम बेक्टी अगर मैं अपने में जांच पर करके देख लू कि मुझे मेरे शरीर का संदक्शन नहीं करना है मेरे शरीर का पोशन करना है या पोशन नहीं करना है जब मैं जांच परक करके देखता हूं तो मुझे यह एक आवाज आती है कि शरीर का पोशन करना है संदक्शन करना है वो अगर मेरी क्लारिटी बनगी अपने में समझ अगर वो विकसित हो जाए तो फिर यह जितने भी कहा जा रहा है कि कोरोना को रोकने के लिए क्या करना, तो मैं वो कर पाऊंगा, लेकिन अगर वो मेरी अपने में ही समझ अगर विकस इतना हो जाए, मुझे शरील का संदक्शन भी करना है, यह भी बना है, वही क्लारिटी अगर नहीं बनी, तो फिर हम से अभी विजय जी यह कह रहे थे कि जब हम अपने में जांज परक करके लेखते, तो मेरी अपनी जो भागीदारी है, संबन का निर्वा करने के लिए, उस भागीदारी को भी सुनिशित करके, उसको सुनिशित हम कर पाते हैं, तो अभी जो बात हुरी है, संगीत व्यवस् कि अब भी सुक्ष लेकर हमारी जो कुछ मानियत आ ए लखता है तो उससे लेकर भी चर्चा करेंगी किमें ठुछ आप विचार जानना क्या होंगा की हम सुखी होते हैcott या हमें सुखी करने के लिए हमारा मेरा अपना प्रोग्राम क्या है मेरे सुख के लिए मैं क्या क्या कर रहा हूं किस में सुख मुझे सुख मिलता है तो दोचार लोग अगर शेरिंग हो जाए तो फिर चर्चा को हम आगे बढ़ा सकते हैं आप में से जो भी अगर रिफ्लेक्शन्स आपके विचारा दर रखना चाहते हैं कि सुख की परिभाशा आपके लिए क्या है जी पताईए जीतेशी जीतेशी श्रीवास्तोची जी जी थैंक्यू आप मुझे सुख या संतुष्टी तभी मिलती है जब दिन भर में 10-15 ज्ञान के बyssहा थो खिर में कह सकता हूं कि मुझे विपार संतुष्टि की खिंस आती है और दूसरी चीज़ परिवार परेकर साथ रहना भी एक कर वही अनुभव होगी हिवा फिर्लिंग आती है वही संतुष्टी आती लिए दोचीज मुझे लगता है कि मेरे लिए वो डेफिनेशन है सुप्पी थैंक यू परिया थैंक यू नाइनवती वरकडीची आपो कर देirs को अधीक है process कम सुबह से बर्धिनिशन करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और प्रधि में सब्सक्तित कों आठ बात limit करोड़ साथ किसी का फोन होता दलता हूं की सब्सक्राइब अजरेमे track Ren Adviser लेती तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और अपने सुक के लिए मैं हेल्प कुब में जा रही हूं तो गाड़ी में बैठा लू किसी को यह मेरी वजह से कोई खुस हो जाता है तो भी मुझे बहुत कुसी होती हूं और मेरी वजह से कोई और भी खुस हो जाता है तो उसके लिए करें और जो मुझे सुख मिलता है वो इसी बात में मिलता है कि मैं किस तरीके से किसी जरूयत मन की मदद कर पा रहा हूं दूसरा एक और जब हम जैसे नेना जी ने बताया अभी जब हम सुबे का समय सिफ हमारा वेक्टिकत होता है और प्रकृति के बीच में होते हैं तो वो व अपनी भीतर की यात्रा पर जाएं और अपने आपको अनुभूत कर सकें ये सुक्रम मेरे लिए एक परिया है सुबे का अपनी यात्रा के अंदर जाना धन्यवासर और बढ़िया थैंक्यू विजय कुमार मेवारा जी प्रोफेसर अनिता जी जी सर बहुत सारी बाते इसमे कवर हो चुकी है परिवार के साथ समय बिताना ये सबसे बड़ा अनंद है खुद के साथ बाते करना और दोस्तों के साथ जो समय बीटता है जिसमें बिना बात देता हो कि हम लोग फ्री होकर एक दूसरे के अनुभव साजा करते हैं और एक दूसरे के सुख दुख बातने क करते हैं वो सुखत समय का एसास कराता है और मेरे द्वारा ऐसा प्रियास जिसके वज़े से किसी के चहरे पर मुष्कान आई हो या किसी का भला हुआ हो वह काम करने का प्रियास में लगातार करते रहता हूं इसके साथी प्रकरती को मतलब गहराई से देखने और उसके विशे में चिंतन करने पर भी एक अलोकिक आनंद की अनुभूती होती है और छोटी-छोटी बातों से एक अंदर जिस प्रकार से मन में लड़ू वूटते हैं उस तरह से एक अंदर से एक उर्जा प्राप्त होती है तो इस तर से बहुत सारे बिंदू हैं जो आनंद को उत्परे रख आनंद के उत्परे रख के रूप में हमारे जीवन में काम करते हैं बहुत बढ़िया चीक है रोपेसर अनिता जी उसके बार ग्रिप्ती ठाकुर जी जी से नमस्कर मुझे बहुत लंबी समय से इसा मैसूस हो रहा है कि मैं प्रतिक कारे में सुक महसूस कर रही हूं और बहुत कम ऐसा होता है कि जब मेरा मूर उपर नीचे हो तो मुझे लगता है कि मैं सुक में नहीं हूं नितु मैं हर समय अपने को आनंदित महसूस कर रही हूं हर इस्थिती में हर कारे करते हुए thank you जी नमश्कार और जैसा कि आपने पूछा कि सुख कब मिलता है तो मुझे ऐसा लगता है कि जब से मैं अलपविराम से जुड़ी हूँ तब से मुझे सुख का जो एक experience है वो अलगी है और पिछले एक साल में lockdown में तो उसकी अलगी परिभाशा मेरे जीवन में आई है जैसे मैं सुख उटना बिल्कुल पसंद नहीं करती थी लेकिन पिछले एक साल से मैं जुड़ी हूँ योगा से तो पांस से छे मैंने नियम बना लिया तो उसके बाद जो मु बहुत ही शान्त है और मैं पिछले तीन मेहनों से गीता का कोर्स भी जोइन किया मैंने तो उसमें भी मुझे सुख की अन्भूती कंटीनेशली मिल रही है और जो हमारे जुवलपुजले के बच्चे हैं तो उनकी मैं काउंसलिंग कर रही हूँ दसमी बार्मी की तो पिछल जो मुझे एक रिलेक्सेशन देती हैं वह हटके है उसको मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती और चौथा है लास्ट की मेरी फ्रेंड्स के साथ जो मेरी बॉंडिंग है कि डेली कुछ फ्रेंड्स है वाट्सप पे गाना गाते हैं बढ़िया तो वह एक जो रिलेक्सेशन तो वह एक अलग ही मुझे सुप्यान भूती देता है धन्यवाद और पढ़िया मुकेश जी भी कुछ कहना चाते है संजे कुमार जी भी कुछ कहना चाते है तो दन्यवाद सर्व मुझे लगता है मौन में मुझे बहुत खुशी मिलती है और जब मैं मानसिक रूप से कुछ भूल जाता हूं और पूरा ध्यान उसी पर रहता है जाहाे हो मित्रों से बातचीत करना हो चाहे कानःगाना हो तो इस तरह हम किसी भी कार में सारी दुनिया को भूल जाते हैं तो उसमें सुख मिलता है और सेवा कार में, योग में, ये कुछ चीज हैं, जो मिचे सुख प्रदान करती हैं, धन्यवासते हैं ठीक, बहुत बढ़िया लकानलाल असाटी जी, डॉक्टर कमरेश प्रदाथी जी, जी, मुझे अच्छा पढ़ने में, जो मेरे मन का है, मन पुसंद, अच्छा सुन लेता हूँ और कई बार जो मुझे लगता है, मैंने अच्छा लिख लिए, ये मेरे शुक्कु बढ़ा परवार के साथ, पद्नी की या बच्चों की छोटी-छोटी मदद जब कर देता हूँ तो शुक बढ़ जाता है, और अपने कारिस्थल पर निश्वार्थ भाव से जब मैं किसी की मदद कर देता हूँ तो मेरा सुख बहुत बढ़ जाता है, और यह आउसर मुझे कारिस्थल पर कई बार मला है, और जिसको मैंने किया, थेंक यू ठीक, बहुत बढ़िया, डॉक्तर समीरा जी नमस्कार, नमस्ते, नमस्ते धन्यवाद आपके आज के सत्र के लिए, और में आवाज आपते कहां चर्भी होगी मुझे अभी जब सुख की बात हुई, तो क्योंकि परिवार के साथ हम लोग इस कारिकरम को सुन रहे हैं, तो जो मैंने विचार किया, उसमें मुझे बिल्कुल सीधे सीधे ये नजर आया, कि मेरा सुख कहां होता है तो मेरे पती के साथ जब मैं रहती हूँ, तो बहुत सारी चीजे बाते हो सकती हैं, लिकिन पती को अपने खेतों में उखते हुए पौधों को देख कर ही सुख मिलता है, वो बाकी सारी चीजों से निरपेक्ष रहते हैं समःधी की चीजों के बातों की, मेरे बेटे को अनुशासन जभ रहता है तब तंश्टस्त और सुख रहती हैं और मेरे लिए मुझे ये लगा कि qualité इन सब के बीच में infinite बिदना बनाकर अपने कारेस्ता पर बहतर से बैर अपनी सेवाएं दे पाऊ हैं ये मेरे लिए इसोख होता है क्योंकि मेरे लिए ना बनाना एक काम हो गया है तो जब सब अपनी मर्जी का करेंगे तो सुख कहीं न कहीं उसमें होते हुए भी थोड़ा सा तालमिल की कमी कई बार महसूस होती है लेकिन मैं चार पाँच वर्षों से जब से हमने स्वयम को जाचा परका है ये सारे बाते बिलकुल नियोनितम स्थर पर आ गई है थेंक यू बद परिया श्रीमती उसावैस ची को भी सुनते है और फिर थोड़ी सी चर्चा को आगे बनाते है उसावैस ची लिद्या अप तक आओ आज पहुछ पारी मेरी ठीक है तो लगबद हमने सभी ने अपने अपने विचारों को सांजा किया कि मैं सुखी जी जी बताइए नमस्ति सर मुझे सबसे ज़्यादा सुख मिलता है जब मैं स्कूल में पढ़ाती हूं और बेल बज जाती है और जब बच्चे मुझे बताते हैं कि मैडम जब मुझे ज़ाइ बज गई है और जह जब मुझे सुनाही नहीं देती हूं बच्चे भी seंने प्यार से सुनते रहते हैं कोई simplemente भाषभर दू नहीं करते हैं तब जब बच्चे बताते हैं तब मुझे बहुत सुख मिलता है और बच्चों परिवार में रहना और बच्चों को अच्छा कुछ बना के खिलाना जिससे बच्चे खुश हो जाएं तब मुझे सुख मिलता है और जब किसी की हेल्प कर देते हैं कभी किसी के काम आ जाते हैं कोई पैदल जा रहा है तो जब मैं छोड़ देती हूं तब मुझे सुख मिलता है ऐसी चोटी चोटी बातों से मुझे सुख मिलता है थैंक यू सुख मिलता है